मैं आप सभी दर्शकों का अपने चैनल holdenglish पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज आप लोग इंग्लिश क्लास नाइन्थ की एक वीडियो देखने जा रहे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए इसी के साथ हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। यह एक ऐसे राज्य की कहानी है जहां एक मूर्ख राजा और उसका मूर्ख मंत्री राज्य करते थे। राजा अपनी प्रजा के लिए एक बहुत ही अजीब सा आदेश देता है और राज्य के लोग उसकी आज्ञा का पालन करते हैं। तभी इस कहानी में एक बुद्धिमान गुरु की एंट्री होती है और वह अपनी चालाकी और बुद्धि के बल पर सब कुछ पहले जैसा नॉर्मल कर देता है। यह कहानी उस खतरे को दिखाती है जो कि वहां के मूर्ख लोगों द्वारा उत्पन्न किया जाता है। यह कहानी इस विचार को भी दर्शाती है कि एक मूर्ख राजा और उसके मंत्री को मैनेज करना बहुत ही डिफिकल्ट होता है। मूर्ख लोग अपने द्वारा बनाई गई दुनिया में ही रहते हैं और उन्हें किसी दूसरे के द्वारा आसानी से इंप्रेस नहीं किया जा सकता। उन्हें केवल कहानी में दिखाए गए गुरु जैसे लोगों द्वारा ही हैंडल किया जा सकता है। एक बार की बात है कि कहीं मूर्खों का एक राज्य हुआ करता था, जहां पर राजा और उसका मंत्री दोनों बेवकूफ थे। उन्होंने सब कुछ बदलने का निश्चय किया। उन्होंने अपनी सारी प्रजा को यह आदेश दिया कि वे सभी दिन के समय में सोएंगे और रात के समय में काम करेंगे। अगर राज्य में किसी ने उनके इस आदेश का पालन नहीं किया तो उन्हें मौत की सजा दी जाएगी। एक दिन एक गुरु और उनका शिष्य इस राज्य में पहुंचे। उन्हें यह सब देखकर बहुत आश्चर्य हुआ कि राज्य में हर कोई, जिसमें जानवर भी शामिल थे, दिन के समय में सो रहा था। जैसे ही रात का समय हुआ, सभी लोग जाग गए और उन्होंने अपने अपने काम करना शुरू कर दिया। इस समय तक गुरु और उनके शिष्य को बहुत जोरों से भूख लगने लगी थी, इसलिए वे परचून की दुकान से सामान खरीदने गए। वे यह देखकर दंग रह गए कि सभी चीजों का मूल्य एक ही जैसा था और वह था एक सिंगल डुड्डू। शुरू में तो गुरु और उनके शिष्य को यह देखकर बहुत ही खुशी हुई कि वह कुछ भी सामान या कुछ भी खाना केवल एक ही रुपए में खरीद सकते थे। हालांकि गुरु को जल्दी ही इस बात का पता चल गया था कि यह राज्य मूर्खों का राज्य है और उसने यह निश्चय किया कि वह उस जगह को जल्दी ही छोड़ देगा। उसने अपने शिष्य को भी समझाया कि मूर्खों का व्यवहार कभी भी पता नहीं चलता। उनके व्यवहार के बारे में पहले से कोई भी भविष्यवाणी नहीं की जा सकती है कि कब उनका व्यवहार बदल जाए, और उन लोगों के लिए यहां ठहरना बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं था। लेकिन चूंकि शिष्य के मन में लालच आ गया था, इसलिए वह गुरु की इस बात से सहमत नहीं हुआ और उसने कहा कि वह उस राज्य को नहीं छोड़ेगा। उसने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि उसे खाना खाना बहुत पसंद था और इस राज्य में खाना बहुत ही सस्ता था। फिर आखिरकार गुरु ने उस राज्य को छोड़ दिया।
अब शिष्य रोजाना खूब सारा खाना खाया करता जो कि बहुत ही सस्ता होता था और ढेर सारा खाना खाने के कारण वह मोटा हो गया। एक दिन एक चोर एक अमीर व्यापारी के घर की दीवार में छेद करके उस घर के अंदर घुस गया। चोरी करने के बाद जब चोर उस सामान को ला रहा था तो बाहर निकलते समय उस पुराने घर की वह दीवार उसके सर पर गिर गई और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। चोर का भाई राजा के पास जाता है और उससे यह शिकायत करता है कि उस घर में रहने वाला व्यापारी, जो कि उस घर का मालिक है, वही उसके भाई की मौत का जिम्मेदार है। वह आगे इस घटना के बारे में राजा को जानकारी देता है कि उसका भाई जब अपना काम करके वापस लौट रहा था तो वह दीवार उसके सर पर गिर गई, जिसके कारण उसकी मौत हुई। इसलिए उस व्यापारी को सजा मिलनी चाहिए। यह बात सुनकर राजा ने उस व्यापारी को अपने दरबार में बुलवाया और उससे कहा, तुम्हारे घर की कमजोर दीवार के कारण ही इस चोर की मौत हुई है, अब तुम्हें सजा दी जाएगी। यह बात सुनकर व्यापारी बोला,
महाराज, ये दीवार बहुत पुरानी है और इस दीवार को मेरे पिताजी के समय में बनवाया गया था। इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। असल में इसमें गलती उस मिस्त्री की है जिसने ये दीवार बनाई थी।
व्यापारी की बात सुनने के बाद राजा ने उस मिस्त्री को अपने दरबार में बुलवाया और उससे कहा, तुम्हारे द्वारा बनाई गई दीवार इस व्यक्ति के सिर पर गिरने की वजह से इसकी मौत हुई है, अब तुम्हें इसकी सजा दी जाएगी। यह सुनकर मिस्त्री बोला,
नहीं नहीं महाराज, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। कृपा करके एक बार मेरी बात सुन लीजिए। जब मैं उस दीवार को बना रहा था तो उस गली में से होकर एक नर्तकी बार बार गुजर रही थी। वह पैरों में पायल पहनी हुई थी, जिसकी झंकार की आवाज बार बार मेरे कानों में आ रही थी और उसकी आवाज सुनकर मेरा ध्यान काम पर नहीं लग रहा था। मेरा दिमाग बार बार उस नर्तकी की ओर ही भटक रहा था। इसीलिए आपको मुझे सजा न देकर उस नर्तकी को सजा देनी चाहिए, क्योंकि वही इन सब चीजों के लिए जिम्मेदार है।
मिस्त्री के द्वारा कही गई बातों को सुनकर राजा संतुष्ट हुआ। राजा ने उस नर्तकी को दरबार में पेश होने का ऑर्डर दिया। नर्तकी के दरबार में उपस्थित होने के बाद उसने नर्तकी से कहा, तुम्हारी वजह से एक बेकसूर व्यक्ति की जान गई है, तुम्हें इसकी सजा मिलेगी। यह बात सुनकर नर्तकी घबरा गई और उसने सारा का सारा दोष एक सुनार के ऊपर डाल दिया। अपने बचाव में वह बोली,
सरकार, रुकिए, मुझे याद आ गया कि मैं बार बार उस सड़क पर क्यों आ जा रही थी। मैंने कुछ सोना एक सुनार को अपने आभूषण बनाने के लिए दिए थे। वह सुनार बहुत ही सुस्त और शैतान था। उसने बहुत से बहाने बनाए, बोला कि आज आभूषण देगा, कल देगा, परसों देगा, कुछ समय बाद देगा। सारा दिन यही करता रहा। उसने मुझे एक दर्जन बार अपने घर दौड़ाया। तभी इस राजमिस्त्री ने मुझे देखा था। दोष मेरा नहीं है सरकार, दोष तो उस अपराधी सुनार का है। मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ।
नर्तकी की बात सुनकर राजा बोला, बेचारी महिला, ये बिल्कुल सही कह रही है। आखिरकार हमने दोषी को पकड़ ही लिया। उस सुनार को बुलाओ, वह जहाँ कहीं भी छिपा है। तुरंत बुलाओ। सुनार को ढूंढकर दरबार में लाया गया। उसने यह कहते हुए अपनी जान बचाने की कोशिश की कि वह उस नर्तकी का ऑर्डर टाइम पर पूरा नहीं कर पाया था, क्योंकि उसे एक अमीर व्यापारी द्वारा दिए गए ऑर्डर को पूरा करना था। बाद में इस बात का पता चलता है कि जिस व्यापारी के बारे में बात हो रही थी, वह असल में उसी व्यापारी का पिता था, जिसके घर की दीवार उस चोर के ऊपर गिरी थी। इसलिए राजा ने आदेश दिया कि उस व्यापारी को दोबारा दरबार में उपस्थित किया जाए। जब व्यापारी दोबारा दरबार में आया तो वह बहुत डरा हुआ था। उसने कहा कि जो गहना नर्तकी द्वारा बनवाए जाने की बात कही गई थी, वह गहना उसके पिताजी के द्वारा ऑर्डर देकर बनवाया गया था और उसके पिता का देहांत हो चुका है। वह निर्दोष है। राजा ने कहा, तुम सही कह रहे हो, पर तुम्हारे पिताजी के स्थान पर किसी को तो दंड मिलना ही चाहिए। तुमने अपने पिता की संपत्ति विरासत में पाई है, उनकी संपदा और उनके पाप भी। जब उनकी संपत्ति के मजे तुम ले सकते हो तो उनके द्वारा किए गए पापों का दंड भी तुम्हें ही मिलना चाहिए। जब मैंने पहली बार तुम्हें देखा था, तभी मुझे फौरन पता चल गया था कि तुम ही इस अपराध की जड़ में हो। तुम्हें मरना ही पड़ेगा। इतना कहकर राजा ने फांसी का फंदा तैयार करने के लिए आदेश दे दिया। लेकिन वह व्यापारी इतना पतला था कि वह फांसी का फंदा उसके गले में ठीक तरह से नहीं आ पा रहा था। इसलिए यह तय किया गया कि ऐसे व्यक्ति को ढूंढा जाए जो इस फांसी के फंदे पर ठीक तरह से आ जाए। आदेश मिलने के बाद राजा के सैनिकों ने ऐसे व्यक्ति की तलाश की जो फांसी के फंदे पर ठीक तरह से आ जाए। बहुत ढूँढने के बाद उन्होंने शिष्य को पकड़ लिया और पाया कि यह फांसी के फंदे पर बिल्कुल ठीक तरह से आ जाएगा। पकड़ने के बाद उसे सजा देने के लिए दरबार में लाया गया। अब उस शिष्य के डर की वजह से प्राण सूखे जा रहे थे। वह इतना डरा हुआ था कि उसे अपनी नानी याद आ गई। मैं मजाक कर रहा था। उसे अपनी नानी नहीं, बल्कि अपने गुरु द्वारा बोले गए शब्दों की याद आ गई। उन्होंने कहा था कि यह मूर्खों का शहर है और ये लोग उसे नुकसान पहुँचा सकते थे। गुरु के पास कुछ जादुई शक्तियाँ थीं और उन शक्तियों की वजह से उन्होंने वे सारी घटनाएँ देख लीं जो शिष्य के साथ घट रही थीं और वे वहाँ अपने शिष्य की जान बचाने के लिए आ गए। उन्होंने चुपके से अपने शिष्य के कान में एक योजना बताई और बताया कि कैसे वह फांसी से अपने आप को बचा पाएगा। अब जैसा कि हम पहले ही कहानी में बता चुके हैं कि राजा मूर्ख व्यक्ति था, तो गुरु और शिष्य दोनों ने मिलकर उसे बेवकूफ बनाकर फांसी से बचने का रास्ता अपनाया।
गुरु राजा को साइड में ले जाकर बोले, हे राजन, पूरी दुनिया में घूमने के बाद भी हमें आपके जैसा राजा नहीं मिल पाया है। आपकी बनाई गई सूली परमात्मा की न्याय की सूली है, यह बिल्कुल नई है। जो भी व्यक्ति इस पर पहले मरेगा वह इस देश का राजा बनकर पुनर्जन्म लेगा और जो उसके बाद मरेगा वह इस देश का मंत्री बनेगा। हम अपने सन्यासी जीवन से तंग आ चुके हैं। कुछ दिनों तक हम राजा और मंत्री बनने का आनंद लेना चाहते हैं। इसीलिए आप पहले मुझे फांसी पर चढ़ा देना और फिर मेरे बाद मेरे शिष्य को फांसी पर चढ़ा दीजिएगा। राजा नहीं चाहता था कि अगले जन्म में कोई अन्य व्यक्ति उसके राज्य का स्वामी बने। वह अपने मूर्ख मंत्री से बोला, चलो हम खुद ही सूली पर चढ़ जाएं और हम राजा और मंत्री के रूप में पुनर्जन्म ले लेंगे। यह बात महात्मा ने मुझे बताई है और महात्मा लोग झूठ नहीं बोलते। उसने जल्लादों से कहा, आज रात हम अपराधियों को भेजेंगे। जैसे ही पहला व्यक्ति तुम्हारे पास पहुंचे उसे मार देना, फिर दूसरे व्यक्ति का भी वही हाल करना। यह मेरी आज्ञा है, कोई गलती मत करना। उस रात राजा और मंत्री चुपके से जेल में गए। उन्होंने गुरु तथा उसके शिष्य को आजाद कर दिया और खुद गुरु और शिष्य का भेष बना लिया और अपने स्वामी भक्त नौकरों के साथ जिस प्रकार पहले से व्यवस्था कर रखी थी उन्हें सूली पर ले जाया गया और तुरंत मौत के घाट उतार दिया गया। जब उनकी लाशों को कौवों और गिद्धों को खिलाने के लिए सूली से उतारा गया तो लोग घबरा गए। उन्होंने अपने मरे हुए राजा और मंत्री के शव देखे। सारे शहर के लोग उलझन में थे। सारी रात उन लोगों ने शोक मनाया और राज्य के भविष्य के बारे में चर्चा की। कुछ लोगों को अचानक गुरु और शिष्य की याद आई और उन दोनों को पकड़ लिया गया जब वे चुपचाप नगर से बाहर चले जाने वाले थे। एक आदमी बोला, हम लोगों को एक राजा और राज्य मंत्री की आवश्यकता है। सभी लोगों ने गुरु और शिष्य से रिक्वेस्ट की कि आप हमारे राजा तथा राज्य मंत्री बन जाएं। उन्हें शिष्य को राजी करने में बहुत ज्यादा आर्ग्यूमेंट्स नहीं करनी पड़े, लेकिन गुरु को राजी करने में ज्यादा टाइम लग गया। उन्होंने उनकी बातों को इस शर्त पर मान लिया कि उनको सभी पुराने कानूनों को बदलने का अधिकार होगा। तभी से यह तय हो गया कि रात दोबारा रात रहेगी तथा दिन दिन रहेगा और आपको एक सिक्के के बदले में कुछ भी नहीं मिलेगा और वह राज्य किसी भी दूसरे राज्य के समान हो गया। तो डियर स्टूडेंट्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो please like and share this video to the other students and subscribe the channel. Thank you very much for watching the video. See you in the next video. Till then, goodbye.